नमस्ते दोस्तों स्वागत है आप सभी का सुदेश की रसो यूट्यूब चैनल में तो आज की वीडियो में लेकर आई हूँ मैं गेहूं के आटे से बनने वाला वहूत ही हैल्दी नास्ता जिसे आप एक बर बना कर खा लेंगे ना तो बार बर बना कर खाएंगे इतना टेश आदेश्ट लगता है तो मेरा वीडियो पसंदा राचता थो एक लाइक करें और कमेंट करें और चैनल भी सस्क्राइब करें तो वीडियो में बने रहें believing तो मैंने यहां पर गेहूं का आटा लिया है और इसमें ड़ाए मै dairy मैके और आधा चमच नमक डाला है और आदा चमच के करीब कुटी हुई लाल मिर्च और मैथि लाला है मैने कसूरी मैथि आप इसकी ज़बहे भरें पत्ती ज़े ले सकते हैं और ये अठा है एक कप के हिसाब से तो आप आटा है जो अपने हिसाब से कर दीज़ादा कर सकते हैं तो आटे में मसाले में गुह सब्सक्राइब कर लिए और तीन से चार चमच था जो यह मसाले वाला आटा है सूखा ते सहा कम minerals का यूज हम जाले करेंगे और कि करना है और क्या करें इसमें मैंने डाला है एक चमच घी शूद देशी भी है इसे क्या होगा नास्ता है जो हमता है इस पी बनकर क्यार होगा आपकी इसकी जगात तेल भी डाल सकते हैं और मैंने आठे का डो लगा कर साइड में रख दिया है रैस्ट पर दस मिंट के लिए लेते हैं एक चोटे साइज का प्याज है बारी काटा हुआ दो हरी मिर्ची है और थोड़ इसी डाली है में हलकी सी लाल मिर्च और नमक स्वाद की हिसाब से और गरम मसाला डालेंगे आदा चमच आदा चमच धनिया पावडर हींग डाला है एक चोधाई बाग और चाट मस करीब यह फीलिंग है जो एकदम मतलब मज़ेदार होनी चाहिए जैसे कि एकदम चटपटी मसालेदार इस तरीके से ही बनानी है तब आपका नास्ता है जो एकदम जबरदस्त बनकर त्यार होगा तो मैंने इसमें सारे मसाले आड़ कर दी हैं और आलों को अच्छे से मिक्स करेंगे आलों मसाला तो आप एक चीज बिल्कुल बारिक तरेके से समझना और फिर इस नास्ते को बना कर देखना बहुत ही गजब का लगता है और जो हमने आटा बचाया था तीन से जार चमच इसका क्या करेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक पतला सा गोल बना ले बने तो देखें धैक बैटर रहा है गो यह देख सकते हैं इतना पतला रक्क हें मैं अब क्या करेंगे आटा है जो हमारा इसको अख्धे से सैट करेंगे और दो लोईों में इसको तोड़ लेंगे तो बड़ी सारी रोटी बेलनी है और इसको ज्यादा मोटा नहीं रखेंगे पतला ही रखेंगे और बड़ी सी रोटी बना लेंगे तो देखिए इस तरीके से मैंने बड़ी सी रोटी बनाई है इसके उपर डाला है मैंने टमैटो कैचप दो से तीन चमच और अच्छे से फैलाएंगे और दूसरी रोटी भी बेल कर रख लिया मैंने और इसके उपर लगाएंगे आलो की फीलिंग जो हमने बना कर रखे थी अ इसको भी अच्छे से फैला देंगे तो आप तीखा कम पसंद करते तो इस चटनी को हटा सकते हैं अगर आपको तीखा कम पसंद है तो और दूसरी रोटी है यह भी इसके उपर से इस तरीके से रखेंगे और चारो तरफ से अच्छे से इसको दबा देंगे अच्छे से इस इसी भी आकार में काट सकते हैं, तो मैं देखिए इस तकरीके से टीन कुन वाला नास्ताया जो काट है जो काट oblak침 हैं उसी तरीके से इसकी कटिन कर लेंगे बिल्कुल असान है और यह बिल्कुल आसान छाथ क्य जाता है अब पीजाटर के सांदräंड सकते हैं == मैंने प्त खेण चाकु से काट दिया तो यह देखिए इस तरीके से उठा कर रखे वेंगे प्रेट में रखे लेंगे और आप क्या करेंगे जो हमने गोल बना कर रखा था इस नास्ते को इसके अंदर डालेंगे और इस तरीके से इस तरीके में डबो कर और सीधा तेल में डाल देंगे तेल है जो मैंने गरम होने के लिए रख दिया था और मैं इस बैटर में हल्दी डालना बूल गई थी और मैं फ्लेंपे नहीं पकाएंगे लो फ्लेंपे पकाएंगे तो ओ अ्बैंबे पकने दें थैंगे पांस से साथ मिंट osis 1mm इस उंठल स के फूँटे को और नर्थी तो जल्ड़ी सिंख जाएगा कि अंदय देख ली इसको ले पल्ड़ करदें इस नास्ते को और फिर देखें पांस से साथ मींट बाद है जो यह नास्ते के उपर कितना प्यारा कलर आ गया है तो अब इसको निकाल लेंगे एक पलेट के अंदर तो बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा इस नास्ते को बनाने में बहुती असान है और खाने में बहुती ज़्यादा स्वादिश्ट लगता है तो एक्ष्ट्रा ओयल छोड़ते हुए इस तरीके से इस नास्ते को रख लेंगे और सभी नास्ता है जो इसी तरीकी से बना कर तो यह देखिए नास्ता है जो मैंने बना लिया है तो आप इसे हरी चेटरनी टमायटों कायचप या दही के साथ किसी भी चीज के साथ इसे इंजोई कर सकते हैं जैसे आपको पसंद है तो यह खाने में बहुत ज़्यादा टेश्टी है आप इस तरीके से एक बार जुरू करें तो मेरे कहने पर इस नास्ते को एक बार जुरूर से ट्राइ करना आज की वीडियो में इतना ही थैंक यू